हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with sas में। दोस्तों हम हाजिर हैं एक और शानदार क्लास के साथ जो कि cits entrance exam 2023 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों आप सभी लोगों को पता है आज आपकी पाँच, पाँच तारीख हो गई और आज से तीन दिन बाद आपका तीसरे दिन आपका एग्जाम है। तो दोस्तों ये क्लास आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगी। Cosmetology ट्रेड का ये जो है मैं मैराथन क्लास आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। तो ये मैराथन क्लास दोस्तों उन सभी क्वेश्चन को इसमें शामिल किया गया, बेहतरीन पचास क्वेश्चन को इसमें शामिल किया गया है जो आपके पिछले बार एग्जाम में पूछे गए और इस बार हंड्रेड परसेंट पूछे जाने की संभावना है। तो दोस्तों ये मैराथन क्लास cosmetology ट्रेड की एक प्रकार से समझ लीजिए निचोड़ है। तो आप लोग इसको ढंग से अच्छे से दोस्तों लीजिए क्योंकि इसमें आपके इस, इस क्लास से जो है मैक्सिमम क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के द्वारा आपके cits 2023 की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जा रही है और साथ ही साथ cits से जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो के द्वारा बना करके इस चैनल के द्वारा दी जाती है। और दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैंने एक वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए कि cits entrance exam की तैयारी कैसे करें कि आपका जो है एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई है। और दोस्तों मैंने अपना टेलीग्राम चैनल बना के रखा है आप लोगों के लिए, Telegram group है जिसमें आप जुड़ करके अपनी बातों को हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं और डायरेक्ट हमसे बात कर सकते हैं। तो Telegram group को ज्वाइन करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चले जाएंगे तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram group नाम से लिंक मिल जाएगी, उसको उससे जा करके आप Telegram group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको कोई सुविधा हो तो हमसे असुविधा हो या फिर कोई जानकारी चाहनी हो तो आप हमसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे <clears throat> इन सब चीज़ों के साथ दोस्तों। फिर अब बढ़ते हैं अपने इस क्लास की तरफ। तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ग्राहक से टेलीफोन पर बात करने का सही क्रम क्या है। तो ग्राहक से जो ग्राहक अगर आपसे आपके पास कॉल किया तो सही क्रम क्या होगा उससे बात करने का। Welcome करेंगे, फिर कन्वर्सेशन, फिर thanks, welcome thanks conversation, thanks conversation welcome, या कन्वर्सेशन welcome thanks. तो क्या करेंगे, सही क्रम क्या है? तो दोस्तों ग्राहक से बात करने का जो सही क्रम होता है वो welcome करेंगे, फिर कन्वर्सेशन करेंगे, फिर बाद में फ़ोन रखते टाइम पे thanks बोलेंगे, धन्यवाद बोलेंगे। तो आपका right answer option number A होगा दोस्तों, welcome, conversation और thanks. बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, कह रहा है क्वेश्चन की टेलीफोन पर कौन कौन कैसी आवाज़ में बात करनी चाहिए। मतलब हम फ़ोन पे या टेलीफोन पे किसी से बात कर रहे हैं तो हमारी आवाज़ कैसी होनी चाहिए। तेज़ आवाज़ होनी चाहिए, धीमी आवाज़ होनी चाहिए, सभ्य आवाज़ होनी चाहिए, चिल्ला कर होनी चाहिए। तो आप लोग ये तो कॉमन सेंस का क्वेश्चन, आप लोग इसको खुद ही आंसर दे देंगे। हमारी आवाज़ कैसी होनी चाहिए, सभ्य आवाज़ होनी चाहिए, मतलब पोलाइट वाइज, ना तो तेज़ होनी चाहिए, ना धीमी होनी चाहिए, ना चिल्ला कर होनी चाहिए। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, सभ्य आवाज़। तो टेलीफोन पर सभ्य आवाज़ में बात करनी चाहिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि सौंदर्य दृष्टि का कैसा उपहार है। दृष्टि नहीं सृष्टि है, सौंदर्य सृष्टि का कैसा उपहार है आप बताइए।
सौंदर्य सृष्टि का कैसा उपहार है? आप ऑप्शन देखिए, इसका राइट आंसर दीजिए। क्या है? खराब, यूनिक, बर्बाद, कुरूप। तो दोस्तों जो सौंदर्य है, आपकी जो ब्यूटी है, वो नेचर मतलब प्रकृति या फिर सृष्टि मतलब कि आपका कैसा जो है उपहार है, तो बताइए। तो दोस्तों आपका जो सौंदर्य है वो सृष्टि का एक यूनिक, यूनिक जो है <clears throat> गिफ्ट है, मतलब यूनिक उपहार है। मतलब यूनिक मतलब समझ रहे हैं ना आप, <clears throat> जैसे कोई अद्भुत होता है, इकलौता होता है, तो एक प्रकार से ऐसा कहा जाता है यूनिक, मतलब कि जो है यूनिक जो है गिफ्ट है। तो बढ़ते हैं राइट, इसका right answer option number B होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गुड फोस्चर किसका महत्वपूर्ण भाग है? तो गुड पोस्चर किसका किसका महत्वपूर्ण भाग है दोस्तों? सफल व्यापारी का, क्रिया अनुसार व्यायाम का, पैरों की देखभाल का, शारीरिक प्रस्तुति प्रस्तुतिकरण का। तो दोस्तों आपका जो गुड पोस्चर होता है वो आपका दोस्तों जो होता है शारीरिक प्रस्तुतिकरण का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। तो आपका right answer option number D हो जाएगा, शारीरिक प्रस्तुतिकरण। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि छोटे कद वाली महिलाओं को किस डिजाइन के कपड़े पहनने चाहिए? तो जिन महिलाओं के जो कद छोटे होते हैं उनको किस डिजाइन के कपड़े पहनने चाहिए? खड़ी लाइन, बड़े छापे, हॉरिजॉन्टल लाइन, चेक प्रिंट। तो दोस्तों जो छोटे कद वाली महिलाएं होती हैं उन्हें जिस डिजाइन के कपड़े पहनने चाहिए वो होता है दोस्तों आप लोग का खड़ी लाइन द्वारा, कि खड़ी लाइन खड़ी लाइन के डिजाइन वाले कपड़े। तो किस डिजाइन कपड़े पहनने चाहिए छोटी कद की महिलाओं के लिए? खड़ी लाइन वाले डिजाइन वाले कपड़े पहनने चाहिए। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अच्छे व्यक्तित्व में क्या सम्मिलित नहीं है? किसी का अगर अच्छा व्यक्तित्व है तो इनमें से क्या सम्मिलित नहीं होगा? Good nature, good sound, quality certific quality satisfaction, good posture. तो दोस्तों बात करें जो एक अच्छे व्यक्तित्व में जो नहीं शामिल होता है वो होता है दोस्तों आप लोग का क्या बताइए? क्लाइंट सेटिस्फैक्शन। जो क्लाइंट का सेटिस्फैक्शन होता है वो आपके एक अच्छे व्यक्तित्व में शामिल नहीं होता है। बाकी ये तीनों आपके जो हैं <clears throat> सॉरी दोस्तों एक अच्छे व्यक्तित्व में शामिल होते हैं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये आपके एक अच्छे व्यक्तित्व में शामिल नहीं होता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? सौंदर्य विज्ञान का मुख्य कार्य क्या होता है? तो सौंदर्य विज्ञान का जो cosmetology साइंस है, या फिर कह लीजिए आपका जो है what is the main function of ethe aesthetician इथे एस्थेटिशियन है दोस्तों। तो आपका सौंदर्य विज्ञान एस्थेटिशियन बो, टीशन बोलते हैं आपके सौंदर्य विज्ञान को। तो उसका मुख्य कार्य क्या होता है? नाखून का रख रखाव, सौंदर्य से संबंधित लेख, त्वचा का रख रखाव, बालों में स्टाइल स्टाइल बनाना। तो दोस्तों जो सौंदर्य विज्ञान होता है उसका जो मुख्य कार्य होता है वो होता है त्वचा का रख रखाव। तो आपका right answer option number C हो जाएगा, त्वचा का रख रखाव। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि क्या करने से मांसपेशियां सुचारू रूप से कार्य करती हैं? तो बताइए क्या करने से मांसपेशियां सुचारू रूप से कार्य करेंगी? साफ सफाई, डाइटिंग, ध्यान, व्यायाम। तो दोस्तों बात करें आपका राइट आंसर इसमें ऑप्शन नंबर डी होगा। अगर हम व्यायाम करेंगे तो हमारी जो मांसपेशियां हैं वो सुचारू रूप से कार्य करती हैं। तो व्यायाम करना आवश्यक होता है, तो अब व्यायाम करने से हमारी मांसपेशियां सुचारू रूप से कार्य करती हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है?
कि किस तरह के फुटवियर पहनने चाहिए, मतलब पाँव में जो हम पहनते हैं चप्पल, उन्हीं को ही फुटवियर कहते हैं, चप्पल जूतों को ही फुटवियर कहते हैं। तो किस प्रकार के फुटवियर पहनने चाहिए? स्टाइलिश, रंगीन, अच्छी तरह से फिर फिट होने चाहिए, फिर नहीं फिट है दोस्तों, जो अच्छी तरह से फिट हो यहाँ पर फिट होगा, ये फिट ऊंची एड़ी के। तो दोस्तों जो जिस तरह के फुटवियर हमें पहनने चाहिए, जो आपका एक समझ लीजिए एक आइडियल जो फुटवियर होता है वो हमारा होता है दोस्तों अच्छी तरह से जो फिट हो वही फुटवियर पहनने चाहिए। तो आपका right answer option number C होगा, अच्छी तरह से जो फिट हो। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें कैसा भोजन करना चाहिए? तो शरीर को स्वस्थ रखना है तो हमें कैसा भोजन करना चाहिए दोस्तों? वसा युक्त भोजन, तेलीय भोजन, हल्का भोजन, संतुलित भोजन। तो दोस्तों शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अगर बात किया जाए तो दोस्तों हमें जो भोजन करना चाहिए वो भोजन हमारा होना चाहिए संतुलित भोजन। संतुलित भोजन में दोस्तों सभी प्रकार के न्यूट्रिशन, वसा, विटामिन, प्रोटीन सब आ जाते हैं। संतुलित भोजन ही उसे बोला जाता है। संतुलित भोजन में सभी प्रकार के मिनरल्स और प्रोटीन सम्मिलित होते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, संतुलित भोजन हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए करना चाहिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। दोस्तों मैं वीडियो को लंबा ना हो इसलिए जो है मैं बहुत जल्दी से क्वेश्चन करा रहा हूँ, आप लोग को सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन देखिए, आंसर अपने मन में सोचिए और सही है कि नहीं मैं आंसर करा ही रहा हूँ तो आप अपना जो है वहाँ से एनालिसिस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं विटामिन डी का मूल स्रोत क्या है। तो विटामिन डी का मूल स्रोत क्या होगा? रोटी, एग, सूरज की रोशनी, वाटर। तो आप लोग का इस, इसका तो क्वेश्चन तो सब आंसर तो सभी लोगों को पता होना चाहिए कि विटामिन डी का मुख्य स्रोत क्या है। तो दोस्तों बात करें विटामिन डी का जो मुख्य स्रोत है वो सूरज की रोशनी है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, सूरज की रोशनी। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि cosmetology में प्रशिक्षित व्यक्ति को क्या कहा जाता है? तो जो cosmetology में प्रशिक्षित व्यक्ति होते हैं, जी जो मतलब कि ट्रेंड व्यक्ति होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? वकील कहेंगे, नाई कहेंगे, कॉस्मेटोलॉजिस्ट कहेंगे, केश सज्जा कहेंगे। तो दोस्तों वकील तो लॉ के लिए होता है, नाई बार के लिए होता है, हेयर के लिए, लेकिन cosmetology में कह रहा है तो आपका होगा कॉस्मेटोलॉजिस्ट। क्या होगा? कॉस्मेटोलॉजिस्ट। जो कॉस्मेटोलॉजिस्ट होते हैं दोस्तों वो आपके cosmetology में प्रशिक्षित व्यक्ति होते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि पाँव के किस भाग पर शरीर का संपूर्ण वजन डालना चाहिए। तो बताइए पैर के किस भाग पर शरीर का संपूर्ण वजन डालना चाहिए? एड़ी पर, पंजा पर, पैरों की उंगलियों पर, नाखून पर। तो दोस्तों जो आपका पाँव, जो शरीर का पूरा संपूर्ण वजन है वो पाँव के जिस भाग में डाला जाता है वो होता है दोस्तों आपका पंजा। तो जो आपका पंजा होता है दोस्तों, पंजे पर ही आपके शरीर का संपूर्ण वजन डालना चाहिए। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर जो है सी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पंजा। पाँव का जो भाग होता है पंजा, उसी पर शरीर का संपूर्ण वजन डालना चाहिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि गलत मुद्रा से क्या नुकसान हो सकता है? तो जो गलत मुद्रा होती है दोस्तों उससे क्या नुकसान हो सकता है? सांस का सुधार, गर, गर्दन और पीठ में दर्द, और उसके बाद में विवेक का विकास, हड्डियों को, हड्डियों को ताकत। तो दोस्तों जो गलत मुद्रा होती है, what can be harm caused by wrong posture, तो गल तो बताइए गलत मुद्रा से क्या नुकसान होगा? तो दोस्तों बात करें गलत मुद्रा से जो नुकसान होता है वो होता है दोस्तों आप लोग का गर्दन और पीठ में दर्द। तो गलत मुद्रा रहेगी अगर आपकी तो आपका जो गर्दन और पीठ में क्या होगा, दर्द होगा। अगर जैसे मुद्रा मतलब समझ रहे हैं, आसन जैसे बोलते हैं मुद्रा, तो आपका राइट आंसर यहाँ पर मुद्रा का संबंध धन से नहीं है, तो आपका right answer option number B होगा, गर्दन और पीठ में दर्द। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा कि नेल तकनीशियन का मुख्य कार्य क्या है? तो जो नेल तकनीशियन होते हैं उनका मुख्य कार्य क्या होता है? नाखून का रख रखाव, बाल को स्टाइल देना, बाल काटना, मेकअप का रख रखाव करना। तो दोस्तों जो नेल टेक्नीशियन होते हैं तो जाहिर बात अगर नेल टेक्नीशियन है तो क्या करेंगे, नाखून का रख रखाव करेंगे। तो नाखून के रख रखाव का कार्य किसका होता है, नेल टेक्नीशियन का होता है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक कॉस्मेट एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट को स्वस्थ रहने के लिए कितने घंटे की नींद लेनी चाहिए? तो जो एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट होता है, जो सौंदर्य का जो है टेक्नीशियन होता है, सौंदर्य विज्ञान का, उसे जो है कितने घंटे की नींद लेनी चाहिए? छः घंटे की, सात घंटे की, आठ घंटे की, दस घंटे की। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार मार्क कर लीजिए कि आपका जो कह रहा है कि आठ घंटे की नींद जो है दोस्तों की स्वस्थ रहने के लिए कितने घंटे की नींद लेनी चाहिए, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट को स्वस्थ रहने के लिए आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। वैसे बात करें दोस्तों कोई भी अगर नॉर्मल व्यक्ति है तो उसके लिए भी आठ घंटे होते हैं, लेकिन अगर यहाँ पर कॉस्मेटोलॉजिस्ट कहा गया तो कॉस्मेटोलॉजिस्ट के लिए कितने होंगी, आठ घंटे की नींद स्वस्थ रहने के लिए जरूरी है। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सी वस्तु एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट के लिए सबसे महत्वपूर्ण है? तो एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट के लिए इनमें से जो दिया गया सबसे महत्वपूर्ण क्या है, apron, nail polish, oil, perfume. तो दोस्तों एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट के लिए इसमें से जो सबसे महत्वपूर्ण है दोस्तों वो है आप लोगों की एप्रन, क्योंकि एप्रन चाहे जहां पर हो सबके लिए जरूरी होता है। एप्रन एक, एक प्रकार का आपका जो कवर होता है जो आपके शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। दोस्तों ये लेबर के भी बने होते हैं, आपके जो है रबर के भी बने होते हैं, लेदर, लेबर नहीं लेदर के बने होते हैं। तो एप्रन तो आप चाहे जहां पर दोस्तों वर्क करिए आपको हर जगह एप्रन महत्वपूर्ण होता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एप्रन। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कम्युनिकेशन स्किल में क्या महत्वपूर्ण है। कम्युनिकेशन स्किल मतलब बातचीत करने का जो कौशल होता है उसमें क्या महत्वपूर्ण है। स्वयं की प्रशंसा करना, ग्राहक की व्यक्तित्व समस्याओं के बारे में बात करना, वार्तालाप स्पष्ट होना, स्वीकृत। तो दोस्तों जो कम्युनिकेशन स्किल होती है उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट होता है वो होता है दोस्तों आपकी स्वीकृत, एक्सेप्टेंस। मतलब कि जो आपका ग्राहक या फिर जो आपके अपोनेंट में व्यक्ति वो जो कह रहा है उसकी बातों को आप स्वीकार करिए, ध्यान से सुनिए। तो कम्युनिकेशन स्किल मतलब वार्तालाप में जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो होता है आपका स्वीकृत, एक्सेप्टेंस।
इसको समझने का मतलब ये है, जैसे हम दो लोग बात कर रहे हैं तो हमें जो है दूसरा क्या कह रहा है उसकी बातों को स्वीकार करना है, अच्छे से सुनना है, उसी को एक्सेप्टेंस बोलेंगे। तो आपका right answer option number D हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संचार योग्यता में क्या आवश्यक नहीं है। जो संचार योग्यता है मतलब कि आपका जो रिक्वायर्ड इन कम्युनिकेशन स्किल है, जो संचार योग्यता में उसमें क्या आवश्यक नहीं है इन चारों में से। सक्रिय होकर सुनना, अनुकूल शारीरिक हाव भाव, वार्तालाप की स्पष्टता, नकारात्मक फीडबैक। तो दोस्तों जो आपका अ, संचार योग्यता है उसमें जो आवश्यक नहीं है वो है दोस्तों आप लोग का अगर बात करें तो नकारात्मक फीडबैक, क्योंकि जो आपके नकारात्मक फीडबैक होते हैं इनकी कोई ज़रूरत नहीं होती संचार की योग्यता में, क्योंकि यह आप देंगे तो इससे जो है किसी को पॉ-, आप जो है संचार कर रहे हैं तो आप किसी को निगेटिव थोड़ी संचार करेंगे, तो आप एक पॉजिटिव बातें बोलेंगे। तो इसलिए आपका right answer option number D होगा, नकारात्मक फीडबैक का कोई आवश्यकता नहीं होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि व्यावसायिक नीति किससे संबंधित है। तो जो व्यावसायिक नीति होती है, बिजनेस पॉलिसी, वो किससे संबंधित होती है? सकारात्मक व्यवहार से, नैतिक मूल्यों का उल्लंघन से, एक्सपायरी प्रोडक्ट का प्रयोग से, कूड़े का सही निष्कासन न करना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपके व्य-, व्यावसायिक नीति होती है उसमें दोस्तों आपका सकारात्मक व्यवहार होना चाहिए, तो आपका right answer option number A हो जाएगा। बाकी नैतिक मूल्यों का उल्लंघन करेंगे तो आपका व्य-, व्य-, व्यापार चले नहीं पाएगा, व्यवसाय हो ही नहीं पाएगा। एक्सपायरी प्रोडक्ट बेचेंगे, बेचेंगे तो कौन खरीदेगा, और कूड़ा इधर उधर फेंकेंगे अपने प्रोडक्ट का तब भी आप नहीं अपना व्यापार चला पाएंगे। तो जो आपका व्यावसायिक नीति से संबंधित है वो है सकारात्मक व्यवहार। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, व्यावसायिक नीति से क्या संबंधित नहीं है। उसमें था क्या संबंधित है और यहाँ पर है इसमें क्या संबंधित नहीं है, बस थोड़ा सा ही फर्क है। पार्लर में व्यवस्थित रखना, व्यवस्थित रखना, पार्लर के आसपास गंदगी रखना, ग्राहक की सुविधा का ध्यान रखना, ग्राहक की इच्छाओं का सम्मान करना। तो दोस्तों जो इसमें कह रहा है कि क्या संबंधित नहीं है वो है दोस्तों पार्लर के अपने आसपास गंदगी रखना। तो पार्लर के आसपास गंदगी रखना आपके व्यावसायिक नीति से संबंधित नहीं, क्योंकि आपको अपने पार्लर के आसपास क्या रखना है, साफ सुथरा रखना है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पार्लर के आसपास गंदगी रखना ये नहीं होना चाहिए आपके व्यावसायिक नीति में। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि स्टरलाइजेशन का, का क्या अर्थ है। तो जो आपका स्टरलाइजेशन होता है दोस्तों उसका क्या अर्थ है, सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देता है, सूक्ष्म जीवों को कम करता है, सूक्ष्म जीवों को उतना ही रहने देता है, सूक्ष्म जीवों को बढ़ने देता है। तो दोस्तों जो स्टरलाइजेशन होता है एक प्रकार का आपका कीटाणुनाशक का तरह कार्य करता है। तो जो स्टरलाइजेशन होता है उसका जो अर्थ होता है दोस्तों वो होता है दोस्तों आप लोग का कि सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देता है। तो जो स्टरलाइजेशन होता है वो सूक्ष्म जीवों को क्या करता है, नष्ट कर देता है। तो आपका right answer option number A हो जाएगा, सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देता है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सैनिटाइजेशन का क्या अर्थ है। तो जो सैनिटाइजेशन होता है उसका क्या अर्थ होता है? सूक्ष्म जीवों को कम करता है, सूक्ष्म जीवों को उतना ही रहने देता है, जी सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देता है, सूक्ष्म जीवों को बढ़ने देता है। दोस्तों देखिए आपको ऑप्शन एक ही तरह लग रहे होंगे, लेकिन इसमें क्वेश्चन का अंतर है। इसमें इसमें उसमें स्टरलाइजेशन था, इसमें सैनिटाइजेशन है। तो दोस्तों जो सैनिटाइजेशन होता है वो दोस्तों आपके सूक्ष्म जीवों को कम कर देता है, जो स्टरलाइजेशन होता है वो नष्ट कर देता है, लेकिन ये क्या करता है सैनिटाइजेशन, वो सूक्ष्म जीवों को कम कर देता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये नष्ट नहीं करता, ये कम कर देता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सौंदर्य चिकित्सा में विकिरण में कौन सी किरणों का उपयोग किया जाता है। तो जो आपका सौंदर्य चिकित्सा होती है, जो आपका ब्यूटी थेरेपी होती है, उसमें किस किरण का उपयोग करेंगे, विकिरण में किस किरण का उपयोग करेंगे? इंफ्रारेड किरण का उपयोग करते हैं, पराबैंगनी किरण का करते हैं, नीली किरणों का करते हैं, लाल किरणों का करते हैं। तो दोस्तों जो आपका सौंदर्य चिकित्सा में विकिरण उपयोग की जाती है, किरणों का जो उपयोग होता है, वो किरणें आपकी कौन सी होती हैं? तो दोस्तों वो किरणें आपकी जो है इंफ्रारेड किरणें होती हैं। तो जो आपका सौंदर्य चिकित्सा में जो किरणें उपयोग की जाती हैं वो आपकी इंफ्रारेड किरणें होती हैं। तो आपका right answer option number A हो जाएगा, इंफ्रारेड किरणें। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले और बाद में हाथों को कैसे स्टरलाइज करेंगे। तो दोस्तों बताइए, कोई ट्रीटमेंट आप कर, मतलब कि cosmetology से हैं, आप कोई फेस की ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं, तो कर शुरू करने से पहले और बाद में साफ हाथों को कैसे स्टरलाइज करेंगे, मतलब साफ करेंगे एक तरह के लिए। पानी से धो लेंगे, कीटाणुनाशक हैंड वॉश का प्रयोग करेंगे, ऑयल का प्रयोग करेंगे, क्रीम का प्रयोग करेंगे। तो दोस्तों ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले और बाद में हम लोग जो है अपने हाथों को कीटाणु नाशक जो है कीटाणुनाशक हैंड वॉश से क्या करेंगे, वॉश करेंगे, साफ करेंगे। तो आपका right answer option number B हो जाएगा कि ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले और बाद में हम कीटाणुनाशक हैंड वॉश का प्रयोग करेंगे। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि लाई जाल का प्रयोग किसे साफ करने के लिए करते हैं। तो दोस्तों जो लाई जाल होता है उसका प्रयोग किसे साफ करने के लिए करेंगे, फर्श को, खिड़की को, दरवाजे को, दीवार को। तो दोस्तों जो लाई जाल होता है उसका प्रयोग हम लोग जो है फर्श को साफ करने के लिए करते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा कि फर्श को साफ करने के लिए हम लोग लाई जाल का प्रयोग करते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए किया करने के लिए किया प्रयोग करेंगे। किया नहीं दोस्तों, क्या प्रयोग करेंगे, किया की जगह क्या होगा, क्या प्रयोग करेंगे, यहाँ पर किया नहीं होगा, क्या प्रयोग करेंगे। तो बताइए तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए किसका उपयोग करेंगे, फॉर्मेलिन का, एल्कोहल का, लाइजाल का, बोरिक एसिड का। तो दोस्तों जो तेज धार के उपकरण होते हैं उनको जो है साफ करने के लिए हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग प्रयोग करते हैं एल्कोहल का। तो तेज धार के उपकरणों को साफ करने के लिए किसका उपयोग करेंगे, एल्कोहल का। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एल्कोहल। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है त्वचा और हल्के कट्स को साफ करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे। तो दोस्तों जो त्वचा पे त्वचा है और या फिर हल्के कट लग गए हैं, कहीं पर काम करते हुए कट लग गया आपके शरीर में, तो उसको साफ करने के लिए आप इसमें से किसका उपयोग करेंगे, फॉर्मेलिन का, बोरिक एसिड का, एल्कोहल का, एंटीबायोटिक क्रीम का। तो बात करें दोस्तों जो हम प्रयोग करते हैं अगर कट या फिर आपके त्वचा पर साफ करने के लिए कट लग जाए उसको साफ करने के लिए, तो दोस्तों इसको साफ करने के लिए हम लोग उपयोग करते हैं आप लोग का दोस्तों जो है एंटीबायोटिक क्रीम, एंटीबायोटिक क्रीम का। किसका? एंटीबायोटिक क्रीम का। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा कि त्वचा को, त्वचा पर हल्के कट्स और त्वचा को साफ करने के लिए हम लोग एंटीबायोटिक क्रीम का इस्तेमाल करते हैं। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आंखों को साफ करने के लिए बोरिक एसिड के कितने प्रतिशत घोल का प्रयोग करेंगे? तो दोस्तों आंखों को साफ करने के लिए कितने प्रतिशत बोरिक एसिड के घोल का प्रयोग करेंगे? एक बटे चार प्रतिशत, एक बटे दो प्रतिशत, एक बटे पाँच प्रतिशत, एक बटे छः प्रतिशत। तो दोस्तों आंखों को साफ करने के लिए हम लोग बोरिक, बोरिक एसिड के जितने, जितने प्रतिशत घोल का उपयोग करते हैं वो होता है दोस्तों आप लोग का एक बटे चार प्रतिशत। आपका right answer option number A हो जाएगा, एक बटे चार परसेंट में बोरिक एसिड घोल का उपयोग आंखों को साफ करने के लिए करते हैं। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, तेज धार वाले उपकरणों को साफ करने के लिए कितने प्रतिशत एल्कोहल का प्रयोग करेंगे? तो दोस्तों पहली बात तो तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए हम लोग एल्कोहल का उपयोग करते हैं, एक क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन है कि कितने प्रतिशत इसको एल्कोहल का उपयोग करेंगे तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए? तो पचास प्रतिशत एल्कोहल, साठ प्रतिशत एल्कोहल, सत्तर प्रतिशत एल्कोहल, अस्सी प्रतिशत एल्कोहल। तो दोस्तों तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए हम लोग दोस्तों सत्तर प्रतिशत एल्कोहल का उपयोग करते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, सत्तर परसेंट एल्कोहल। सत्तर परसेंट एल्कोहल का उपयोग हम लोग जो है तेज धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए करते हैं दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्टरलाइज करने के लिए किस टूल को पानी में कितने मिनट उबाला जाता है? तो दोस्तों स्टरलाइज करने के लिए जो टूल होता है उस टूल का नाम बताइए जिसे पानी में कितने मिनट तक उबाला जाता है। तो स्टरलाइज करने के लिए टूल्स को, मतलब स्टरलाइज करने के लिए जो टूल होता है उसको पानी में कितने मिनट तक उबाला जाता है? दस मिनट, बारह मिनट, तेरह मिनट, बीस मिनट। तो दोस्तों स्टरलाइज करने वाला जो टूल होता है उसे में उस, उसे स्टरलाइज करने के लिए उसके द्वारा जो उसको पानी में उबालते हैं दोस्तों, तो पानी में उसे जो है हम लोग बीस मिनट तक उबालते हैं। तो स्टरलाइज टूल को पानी में हम लोग बीस मिनट तक उबालते हैं, तो इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा कि बीस मिनट किसी स्टरलाइज टूल को पानी में उबालते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सैनिटाइजेशन के सुरक्षा स्तर में सूक्ष्म जीवों की संख्या को कितने प्रतिशत तक कम करते हैं? तो दोस्तों जो हम सैनिटाइजेशन करते हैं सैनिटाइजर द्वारा, तो उसमें हम सूक्ष्म जीवों को कितने प्रतिशत तक कम कर देते हैं, मतलब कि कितना उनकी मात्रा कम कर देते हैं। जैसे मान लीजिए सौ, सौ, सौ कीटाणु हैं तो उनमें से सैनिटाइज करेंगे तो कितने कीटाणु हमारे कम हो जाएंगे, दस, बीस, अस्सी, नब्बे, तो वही पूछ रहा है। तो दोस्तों सैनिटाइजेशन करने पर जो जीवों की संख्या प्रतिशत में तक में कम करते हैं वो होती है दोस्तों आपकी zero point nine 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 nine. तो आपका right answer option number D होगा, मतलब कि नाम मात्र, मतलब कि किंचित मात्र का बचते नहीं तो आपका zero point nine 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 percent तक हम लोग जो है जीवों को की संख्या को प्रतिशत कम कर देते हैं सैनिटाइजेशन का उपयोग करके। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बैक्टीरिया को किसकी सहायता से देखा जा सकता है? तो बैक्टीरिया को किसकी सहायता से देखते हैं? आंखों द्वारा, दूरबीन द्वारा, माइक्रोस्कोप द्वारा, आवर्धक लेंस द्वारा। तो दोस्तों जो बैक्टीरिया होता है उसको हम लोग माइक्रोस्कोप द्वारा देख सकते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, माइक्रोस्कोप द्वारा हम लोग क्या करते हैं, बैक्टीरिया को देख पाते हैं। तो इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपका अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सर्जिकल उपकरणों की सुनिश्चित करने के लिए किए जाने वाले शब्दों को पहचाने जो सूक्ष्म अंगों से मुक्त हैं। तो बताइए सर्जिकल उपकरणों की सुनिश्चित करने के लिए किस शब्दों के शब्दों को प्रयोग किया जाता है जो सूक्ष्म अंगों से मुक्त है? कीटाणु रहित का, सफाई का, डिब्राइड का, स्टरलाइजेशन का। तो दोस्तों इसके लिए जो हम प्रयोग करते हैं शब्द को जो इसके सूक्ष्म अंगों के लिए से मुक्त है, तो वो होता है दोस्तों आपका राइट आंसर जो होता है स्टरलाइजेशन। तो स्टरलाइजेशन का उपयोग हम लोग करते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, स्टरलाइजेशन। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, सैनिटाइजर के वैकल्पिक नाम क्या है? तो सैनिटाइजर का वैकल्पिक नाम क्या होता है? बाध्याकरण, निष्कामक, सफाई, पकाना। तो दोस्तों जो सैनिटाइजर सैनिटाइजेशन होता है, सैनिटाइजर दोस्तों सॉरी सैनिटाइजर जो होता है उसका जो दूसरा वैकल्पिक नाम है वह है आपका निष्कामक, मतलब डिसइनफेक्टेंट। क्या है? डिस डिसइनफेक्टेंट। इसका अंग्रेजी नाम तो बड़ा अजीब है दोस्तों, डिसइनफेक्टेंट है, लेकिन आपका हिंदी में जो है निष्कामक है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि सैनिटाइजेशन का सैनिटाइजर का जो वैकल्पिक नाम होता है वो निष्कामक होता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भाप विसंक्रमण के तीन पैरामीटर हैं। तो भाप विसंक्रमण के कौन से तीन पैरामीटर हैं? स्टीम अंडर प्रेशर, समय और टेम्परेचर, समय, टेम्परेचर और एकाग्रता, टेम्परेचर, समय और नमी, उबलते पानी का तापमान। तो दोस्तों बात करें आपके जो भाप विसंक्रमण के तीन पैरामीटर होते हैं वो दोस्तों आपके होते हैं स्टीम, स्टीम अंडर प्रेशर, समय और टेम्परेचर। तो क्या होता है, पहला होता है आपका स्टीम अंडर प्रेशर, दूसरा समय, तीसरा टेम्परेचर। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। जो भाप विसंक्रमण के तीन पैरामीटर होते हैं वो आपके स्टीम अंडर प्रेशर, समय और टेम्परेचर होता है। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्राहक के सिर के बालों को बांधने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग करेंगे ग्राहक के सिर के बाल को बांधने के लिए? दुपट्टे का, क्लिप का, फीता का, हेयर बैंड का। तो दोस्तों जो ग्राहक होता है उसके सिर के बाल को बांधने के लिए हम लोग जो है हेड बैंड का, हेयर बैंड का, सो दोस्तों हेयर बैंड का उपयोग करते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, हेयर बैंड का उपयोग हम जो है ग्राहकों के सिर के बाल को बांधने के लिए करते हैं। फीता और क्लिप दुपट्टा मत लगा दीजिएगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी है, हेयर बैंड, जो ग्राहक के सिर को बांधने के लिए सिर के सिर के बालों को बांधने के लिए उपयोग किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वैक्सिंग के समय, वैक्सिंग के समय क्या कह रहा है क्वेश्चन, वैक्सिंग के समय पाउडर उपयोग करने का क्या तरीका है? तो क्या तरीका है बताइए। जिस स्थान पर कार्य करना है उसे साफ करना, त्वचा पर ब्रशिंग करना करें, हेयर फॉलिकल को बंद करता है, त्वचा की सतह पर सतह से तेल हटाना। तो दोस्तों जो आपका वैक्सिंग के समय पाउडर उपयोग करते हैं उसका जो तरीका होता है दोस्तों अगर बात करें तो वो होता है आपका दोस्तों बाल के विपरीत, क्या है दोस्तों बाल के दोस्तों यहाँ पर है आपका हेयर के फेविकल को बंद करता है। बा, बात करें दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या है, बाल के विपरीत, ऐसा तो नहीं दोस्तों ये बाल के विपरीत नहीं है दोस्तों, आपका <coughs> आंसर है इसका राइट आंसर त्वचा पर ब्रशिंग ना करें। क्या, त्वचा पर ब्रशिंग ना करें। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, त्वचा पर ब्रशिंग ना करें। जो वैक्सिंग के समय पाउडर प्रयोग करने का जो तरीका होता है वो तरीका होता है कि उसको करने के बाद दोस्तों त्वचा पर ब्रशिंग ना करें। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वैक्सिंग कौन सी दिशा में करते हैं? जो आपकी वैक्सिंग होती है उसे किस दिशा में करते हैं? बाल के विकास की दिशा में, किसी भी दिशा में, बाल के विपरीत दिशा में, ग्राहक की इच्छा पर। तो दोस्तों लेकिन वैक्सिंग करने का एक तरीका होता है कि वैक्सिंग कौन सी दिशा में करते हैं। तो दोस्तों अगर बात करें आपके वैक्सिंग की दिशा जो होती है वो होती है बाल के विपरीत दिशा में। तो वैक्सिंग की कहाँ की जाती है? बाल के विपरीत दिशा में। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बाल के विपरीत दिशा में हम लोग वैक्सिंग करते हैं। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सेविंग के कितने दिन बाद बाल वापस आने लगते हैं। दोस्तों जो सेविंग होती है उसके बाद कितने दिन बाद बाल वापस आते हैं? उसी दिन, दो से तीन दिन में, तीन से चार दिन में, चार से पाँच दिन में। दोस्तों अगर हम सेविंग करते हैं उसके बाद जो बाल हमारे वापस आने लगते हैं वो होता है दोस्तों हमारा दो से तीन दिन में। तो सेविंग करने के दो से तीन दिन बाद हमारे बाल जो हैं वापस आने लगते हैं। तो आपका right answer option number B हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वैक्सिंग प्रक्रिया संपन्न करते समय त्वचा पर किसकी सहायता से लगानी चाहिए? तो मतलब वैक्सिंग प्रक्रिया संपन्न करते समय त्वचा पर किसकी सहायता से लगानी चाहिए? तो जो बताइए, मक्खन चाकू, मक्खन चाकू से लगाना चाहिए, चाकू से लगाना चाहिए, वैक्स चाकू से लगाना चाहिए, हाथ से लगाना चाहिए। तो दोस्तों वैक्सिंग प्रक्रिया संपन्न करते समय जो त्वचा पर लगाया जाता है वो किस मतलब उपकरण द्वारा लगाया जाता है? तो आपको ये राइट आंसर आपका बताना है इसका। तो दोस्तों बात करें इसका जो राइट आंसर होगा तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वैक्स चाकू द्वारा। किसके द्वारा लगाया जाएगा? वैक्स चाकू द्वारा। तो वैक्स चाकू द्वारा लगाया जाना लगाया जाता है जब वैक्सिंग प्रक्रिया संपन्न होती है। तो इसीलिए दोस्तों आप किसका इस्तेमाल करेंगे? मक्खन चाकू का नहीं करेंगे, चाकू का भी नहीं करेंगे, हाथ का भी नहीं करेंगे। इसके लिए वैक्सिंग के लिए एक अलग से आता है वैक्स चाकू, उसी का उपयोग हम लोग करेंगे। तो आपका right answer option number C हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि ग्राहक की त्वचा सेंसिटिव हो तो वैक्सिंग के पश्चात किसका प्रयोग करना चाहिए? तो ग्राहक की त्वचा अगर सेंसिटिव है तो जो प्रयोग करते हैं हम जो है वैक्सिंग में दोस्तों, वैक्सिंग के पश्चात जिसका प्रयोग करते हैं वो होता है पाउडर, क्रोल क्रीम, साबुन, डिटॉल। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा कि वैक्स ग्राहक की त्वचा अगर सेंसिटिव है तो वैक्सिंग के पश्चात जिसका उपयोग करते हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का कोल्ड क्रीम का। अगर ग्राहक की त्वचा सेंसिटिव है तो वैक्सिंग के पश्चात हम लोग जो है कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल करेंगे। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि केश वृद्धि में कौन सा चरण नहीं होता? तो केश वृद्धि में कौन सा चरण नहीं होता दोस्तों बताइए? वोजन, टेलोजन, एनाजन, केटाजन। तो दोस्तों जो आपकी केश वृद्धि चक्र होती है उसमें आपका वोजन नहीं होता। क्या नहीं होता? वोजन नहीं होता। तो आपका right answer option number A हो जाएगा कि केश वृद्धि चक्र में जो चरण नहीं होता वो आपका वोजन होता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अवांछित बालों को मनुष्य के शरीर से हटाने पर त्वचा छूने पर कैसी महसूस होगी? दोस्तों अगर अवांछित बाल हैं आप उसको हटा देंगे तो त्वचा कैसी महसूस होगी बताइए? चिपचिपी, खुरदुरी, मुलायम, गोरी। तो जाहिर सी बात है अगर दोस्तों अवांछित बाल है, अगर बाल को हटा देंगे तो त्वचा हमें कैसी महसूस होगी? मुलायम महसूस होगी। आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा कि अवांछित बालों को मनुष्य के शरीर से हटाने पर त्वचा छूने पर मुलायम लगेगी। तो राइट आंसर मुलायम महसूस होगी। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि सुपर फ्लुआंस हेयर का तकनीक नाम क्या है? तो जो सुपर फ्लुआंस हेयर का हेयर टेक्निक है उसका नाम क्या है दोस्तों बताइए? हाइपोडर्मिसिस, हाइपोडर, हाइपोडर्मिसस। क्या है दोस्तों इस क्वेश्चन का नाम? तो देखिए हाइपोडमी डमिरसस है, हाइपोडर्मिसस, हाइपरट्रॉफी, माइपरट्रिचांस, झड़ते। तो दोस्तों जो सुपर फ्लुआंस हेयर टेक्निक ही है उसका जो नाम है उसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं आप लोग का जो है माइपर ट्री चांस। क्या बोलेंगे उसको? माइपर ट्री चांस। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, माइपर ट्री चॉइसेस है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर इसमें देखिए माइपर इंग्लिश में लिया लिखा गया है माइपर, माइपर ट्री चॉइस चॉइसेस, लेकिन यहाँ पर माइपर ट्री चांस लिखा गया है। तो दोस्तों जो भी है आपका right answer option number C है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लैंग्वेज थोड़ा बहुत प्रोनाउंसिएशन में कभी कभी कोई वर्ड आ जाते हैं दोस्तों जो प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? थ्रेडिंग में कितने नंबर का धागा प्रयोग किया जाता है? जो आपके आईब्रो पर थ्रेडिंग करते हैं, ये थ्रेडिंग आप वहाँ मत समझिए कि लोहे में थ्रेडिंग कर रहे हैं, चूड़ी काट रहे हैं, ऐसा नहीं। थ्रेडिंग मतलब जब आप cosmetology ट्रेड में आईब्रो की बालों को हटाते हैं तो उसको थ्रेडिंग बोलते हैं। तो थ्रेडिंग में कितने नंबर के धागे का प्रयोग करेंगे बताइए? बीस नंबर के, तीस नंबर के, चालीस नंबर के, पचास नंबर के। तो दोस्तों जो आपकी थ्रेडिंग होती है, थ्रेडिंग में जो धागा प्रयोग किया जाता है दोस्तों वो आपका अगर बात करें तो चालीस नंबर का होता है। तो चालीस नंबर के धागे का उपयोग हम लोग थ्रेडिंग करने में करते हैं दोस्तों। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बालों के विकास चक्र के कितने भाग होते हैं? तो जो, जो बाल का विकास होता है दोस्तों उसके कितने चक्र होते हैं? तीन, चार, पाँच, छः। तो दोस्तों बात करें जो बाल के विकास का चक्र होता है उसके जो भाग होते हैं दोस्तों वो आपके होते हैं चार। कितने भाग होते हैं? चार। तो बालों के विकास चक्र के कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं। तो आपका right answer option number B हो जाएगा, चार भाग। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अवांछित बालों का दूसरा नाम क्या है? तो जो अवांछित बाल हैं, जहां पर हम बाल नहीं चाहते हैं, उसका दूसरा नाम क्या होगा? अनावश्यक बाल, अनचाहे बाल, आवश्यक आवश्यक बाल, दो मुँहे, दो मुंह के बाल। तो दोस्तों जो अवांछित बाल होते हैं, what is the technical name of unwanted hair. तो अनवांटेड हेयर का जो टेक्निकल नाम होता है दोस्तों, तो बात करें उसके जो टेक्निकल नाम की, तो वो होता है अनावश्यक बाल। क्या होगा? अनावश्यक बाल। तो आपका right answer option number A हो जाएगा कि अवांछित बाल जो उसका दूसरा नाम होता है उसको कहते हैं अनावश्यक बाल। Right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? बाल की कौन सी लेयर सुरक्षा प्रदान करती है? तो बाल में लेयर जो होती है, कौन सी ऐसी लेयर है जो सुरक्षा प्रदान करती है? Cuticle, cortex, medulla, hair shaft. तो बात करें दोस्तों जो बाल की लेयर होती है जो सुरक्षा प्रदान करती है वो होती है आपकी क्यूटिकल। तो जो क्यूटिकल लेयर होती है दोस्तों आपके बालों की, वो आपको क्या करती है? सुरक्षा प्रदान करती है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्यूटिकल लेयर जो है सुरक्षा प्रदान करती है। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का दोस्तों आखिरी क्वेश्चन होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि दोस्तों बात करें आपके क्वेश्चन की, तो दोस्तों क्वेश्चन अगर देखा जाए तो क्वेश्चन हमने आप लोगों के लिए जो है यहाँ पर देखिए पीडीएफ हमने देखी अगर तो 100 क्वेश्चन बनाई, लेकिन पीडी वीडियो लंबी ना हो इसलिए आप लोग इंटरेस्ट से पूरा वीडियो देखें, इसलिए हम जो है यहाँ पर 50 क्वेश्चन ले रहे हैं। दोबारा मैं क्लास ले लूँगा। तो दोस्तों आखिरी क्वेश्चन को हल कर पहले देख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। चेहरे पर कौन सी वैक्स करनी चाहिए? तो बताइए चेहरे पर कौन सी वैक्स करनी चाहिए? Hot wax, cold wax, chocolate wax, honey wax. तो बात करें चेहरे पर जो वैक्स की जाती है दोस्तों वो आपकी होती है हॉट वैक्स। क्या होती है? हॉट वैक्स। चेहरे पर कौन सी वैक्स करनी चाहिए? हॉट वैक्स को करनी चाहिए। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आज की क्लास का इंपॉर्टेंट जो है 50 क्वेश्चन cosmetology ट्रेड का, जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं और इस बार भी पूछे जाने की पूरी संभावना है। दोस्तों अगर वीडियो में आप अभी तक यहाँ तक बने हैं तो एक मिनट और बने रहिएगा, मैं कुछ जानकारी आप लोग को देने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोग अगर इस वीडियो को देखें हैं तो इससे मैंने बहुत से क्लास क्लासेज और कराई हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएंगे तो उन क्लासेस का लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों हमने Telegram group का अपने लिंक दे दूंगा, वहां जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। और दोस्तों एक वीडियो हमने बनाई है दोस्तों कि आप cits entrance exam को कैसे जो है आप क्वालिफाई करें, क्या प्लानिंग करें, तो उसके लिए भी मैं वीडियो जो बनाया हूँ इसी डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूंगा। ये सारी चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग जरूर जा करके इस वीडियो को देखिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग ये वीडियो देखते हैं तो आपको जरूर ही फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों अब आशा करते हैं आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आई तो जरूर क्लास को लाइक करके एक कमेंट कर दीजिएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। और दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एग्जाम नज़दीक है, अपनी तैयारी को बेहतरीन ढंग से करिए और मेहनत करते रहिए दोस्तों।